तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके लैपटॉप का बैटरी जो है वो एक सर्टेन पॉइंट पे आके फ्रीज हो जाता है, यानी कि उससे ऊपर ना तो चार्ज होता है और उससे नीचे ना ही डाउन होता है, तो इस वाले प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ। ये जो प्रॉब्लम है बैटरी फ्रीजिंग का, ये अप्रॉक्सीमेटली हर कंपनी के लैपटॉप के साथ देखने को मिलता है। तो आप इस मेथड को अप्लाई करना, आपकी जो बैटरी का प्रॉब्लम है फ्रीजिंग वाले वो सॉल्व हो जाएगा। ये जो है वो मेथड नंबर सेवन है। इससे पहले मैंने method number one two six पहले ही अपलोड कर रखा है, क्योंकि मुझे नहीं पता कि आपके पास किस कंपनी का लैपटॉप है, क्योंकि अलग-अलग कंपनी के लैपटॉप में जो ये फ्रीजिंग वाले प्रॉब्लम है वो अलग-अलग मेथड से सॉल्व हो रहे हैं। तो मैंने वन बाय वन करके सारे मेथड को अपलोड किया है, तो आप सारे मेथड को अप्लाई करके देखना, किसी न किसी मेथड से आपके जो लैपटॉप का फ्रीजिंग वाले प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। तो मेथड नंबर सेवन को अप्लाई करने के लिए आप सबसे पहले होम पेज पे आ जाना और होम पेज पे आने के बाद आपको यहाँ पे सर्च का आइकन दिखेगा, यानी कि विंडो सर्च का। तो आपको यहाँ पे क्लिक नहीं करना है, सिर्फ राइट क्लिक करना है। जैसे आप राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको टास्क मैनेजर देखने को मिलेगा। आप टास्क मैनेजर पे क्लिक कर लेना। जैसे आप टास्क मैनेजर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। आपको सबसे नीचे नीचे आ जाना है। सबसे नीचे आप देख सकते हो ये अभी फिफ्टी परसेंट पे है, तो आपको सबसे नीचे नीचे आ जाना है और सबसे नीचे आपको विंडो एक्सप्लोरर को सर्च करना है। आप देख सकते हो यहाँ पे विंडो एक्सप्लोरर हमको मिल गया है, ये सबसे लास्ट में, क्योंकि इसके बाद कुछ भी ओपन नहीं होगा। तो विंडो एक्सप्लोरर पे आपको एक बार क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे एक बार तो यहाँ पे रीस्टार्ट सर्विस का आपको ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ से रीस्टार्ट कर लेना है। अगर यहाँ पे रीस्टार्ट का ऑप्शन नहीं देखने को मिलता है तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक करना है और फिर यहाँ पे राइट क्लिक करना है। जैसे आप राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पे रीस्टार्ट का ऑप्शन दिखेगा, आप यहाँ से इसको रीस्टार्ट कर दे। तो मुझे यहाँ पे रीस्टार्ट का ऑप्शन दिख गया है, तो मैं यहाँ से इसको सिंपली रीस्टार्ट पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे आप रीस्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो विंडो के जितने भी अपडेट्स थे बैटरी से रिलेटेड या जो भी इसके अलग-अलग अपडेट्स थे वो अपडेट हो, हो जाएंगे और आपके जो ये चार्जिंग वाले प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। ध्यान रखिए कि ये जो विंडो एक्सप्लोरर का जो आप जो भी मेथड अप्लाई कर रहे हैं तो उस टाइम आपका जो लैपटॉप है वो चार्जिंग पॉइंट पे होने चाहिए। जैसा कि देख रहे हैं मेरा जो लैपटॉप है अभी चार्जिंग पे लगा हुआ है। तो जैसे ये जो मेथड है आप अप्लाई कर देते हैं तो अप्लाई करने के बाद आप लैपटॉप को चार्जिंग से हटा दें और चार्जिंग से हटाने के बाद आप अपने कीबोर्ड में, लैपटॉप की कीबोर्ड में alt plus F four click करें। जैसे alt plus F four click करेंगे तो कुछ इस तरह का बॉक्स ओपन होके आएगा। आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ से रीस्टार्ट को सिलेक्ट करना है। जैसे आप रीस्टार्ट को सिलेक्ट करेंगे और ओके करेंगे तो आपका जो लैपटॉप है वो फिर से रीस्टार्ट होगा और रीस्टार्ट होने के बाद आप अपने लैपटॉप को फिर से चार्जिंग पे लगाएं तो आपका जो लैपटॉप है वो चार्ज होना स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि फ्रीजिंग का जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो जाएगा। इन केस अगर इस मेथड से आपकी जो लैपटॉप का फ्रीजिंग का प्रॉब्लम है वो सॉल्व नहीं हो पाता है तो मैं मेथड नंबर एट भी अपलोड करने वाला हूँ। हो सकता है कि मेथड नंबर एट से आपका जो बैटरी का फ्रीजिंग का प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाए। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि जैसे मैं मेथड नंबर एट को अपलोड करूँ तो आप तक नोटिफिकेशन पहुँच जाए और आप उस मेथड को अप्लाई करके अपने लैपटॉप का जो फ्रीजिंग वाला प्रॉब्लम है उसको सॉल्व कर पाए। बाकी कोई भी डाउट है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं वहाँ पे आपको रिप्लाई कर दूँगा। और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye.